कि आप लोग काफी अच्छे हैं मैं आपका स्वागत करता हूं कॉमर्सी पार्ट शाला में मैं साथी साथ आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यहां पर और बेल एकन दबा दिए तक आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन निखती रहें आज का हमारा टॉपिक होने वाला है बाइबएक ओफ शेयर के बारे में हम बात करें कि बाइबएक ओफ शेयर क्या होता है और एसे कौन से कंडिशन हैं जो की फुल्फिल करने पड़ते हैं बिफोर अपने ही शेयर को की बैल ऐकन दबाना है उसके बाद यह जोईन का बटन आपको दिख रहा है स्क्रीन पर इसको आपको क्लिक करना है इसको क्लिक करने के बाद आपको इगनू बीकॉम में आना है उसके बाद यह ब्लू कलर का जोईन का बटन दिखेगा इसको आपको क्लिक करना है और हमारे जो आपको 24-7 WhatsApp support मिलेगा, regarding any question, any query, जो भी आपकी दिमाग में होगी, उस चीज में आपको help provide कराई जाएगी, ठीक है न, यह benefits है, इसके अलावा आप जब भी study करें, तो हमारे, you know, जो playlist है, वहाँ पर आ करके करें, आपको करना क्या है, हमारे channel पर आने के बाद ही, जो playlist का option है, इ कीचे की तरफ आना है, इगनू become new के उपर click करना है, become new में देखो, यहाँ पर first year, second year और third year की सारी की-सारी playlist अवेलेबल है, जिसके अंदर बहुत सारी videos अवेलेबल हैं, जिनको देख करके, आप examination की तयारी बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाएंगे, साथी साथ हमारे channel m.com क्लास 11-12 के तयारिया भी करवाता है, तो अगर कोई students इसमें interested हो, तो हमें join कर सकता है, ठीक है, तो चलिए हमारे topic के तरफ चलते हैं, जो कि buyback of shares, और conditions for buyback of shares, तो introduction सबसे पहले समझ लेते हैं कि buyback of shares होता क्या है, तो the act of purchasing its own shares by the company, either from free reserves, securities premium और proceeds of any shares or securities is called buyback of shares, तो buyback of shares का मतलब होता है कि एक company अपने company के shares को खुदी से purchase कर ले रही है, ताकि वो अपना stake जो है company में और बढ़हाल, जैसी कि आपने सुना है कि 49% से जादा अगर आप किसी को अपना share बेच देते हो, तो आपको दिक्कत हो सक सकती है, आप एक तरीके से वहाँ पे minority में आ सकते हो, 51% जिसके पास होता है, वो majority में होता है, सारी decision लेने का हग भी उसी के पास होता है, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, तो इस केस में बहुत सारी companies क्या करती है, अगर वो माल लीजी है, अगर ज्यादा वो shares issue कर दे है, अपने ही share का जो हम खरीद लेते हैं, चाहे वो free reserve में हो, या securities premium में हम खरीद ले, या जो हम खरीदते हैं, इसे ही हम कहते है, buyback of shares, है ना, the company's amendment act 1999 via 1777A, 77AA and 77B allows companies to purchase their own shares subject to the certain conditions, these conditions are discussed in the next section, है ना, तो इस section में आपको बताया, 77AA and 77B, इसके according, जो event act आया था, 1999 में, companies act का, उसमें या बरूला गया, कि जो company's है, वो अपने shares को वापस से purchase कर सकती है, जैसे share को बेचती है, हम खरीदते है share को, तो वो चाहे तो अपने shares को वापस से, खुदी से खरीद सकती है, अगर उनके पास certain conditions को fulfill करेंगे, तो ऐसे कौन-कौन से conditions है, सब सबसे पहले हम पढ़ ले, सबसे पहला, जो condition यहां पर बताया गया है, यहां देखो लिखा हुआ है, condition for buyback of share, सबसे पहला condition है, the article of association of the company authorized buyback share, तो article of association जो company का सम्विधान होता है, जो rule book होता है, उसमें अगर यह mentioned है, कि company अपने shares को वापस से खरीद सकती है, जैसे हम buyback share कहत है, तो वो possible है, तो article of association of the company authorized buyback of shares, उसको authorized करना पड़ेगा, authorized उसमें होना चाहिए, तो ही वो चीजें हो पाएंगे, the special resolution is to be passed in the general meeting of the company, तो company की जो general meeting है, उसमें आपको एक special resolution pass करना होगा, जहां पे आपको यह बताना होगा अपने investors को, कि हम अपने company के shares को वापस से खरीद करने हैं, तो सारे board of directors अगर उसमें सहमत होगे, तो ही आप खरीद पाएंगे, तो एक special resolution pass करना होता है meeting में, ठीक है, तीसरा point है, the buyback of shares should not exceed 25% of the paid up capital and free reserves of the company, तो company का free reserve है, और 25% of the paid up capital, paid up capital क्या होता है, मैंने previous video में बताया है, playlist में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा, 25% of the paid paid up capital और जो free reserve होता है company का, इसकी value मिला करके 25% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, जिसको वो खरीद रहा है, मतलब जो भी share वो खरीद रहा है, उसकी value 25% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए of the paid up capital and free reserve of the company, तो आपको clear हो गया हो नहीं समझ में, आप मुझे में पूछिए, after such buy back, the debt equity ratio should not exceed 2 is to 1, इस buyback के बाद, अगर आपका ratio 2 is to 1 से ज़्यादा बढ़ रहा है, तो आप खरीद नहीं सकते, आप किसी भी हालत में आपको अपना ratio 2 is to 1 का maintain करके रखना बहुत ही ज़्यादा important हो जाता है, किसी भी buyback में आप इस ratio को तोड़ नहीं सकते हैं, यह भी आपक नहीं सकते हैं, पाँचबा number pointer from the 12th month of the date of passing of resolution, जो मैं भी आपको कहा था, the buyback should be completed, तो 12 महीने के भी पर जैसे ही आपने resolution, यहाँ पर देखो मैंने कहा था कि special resolution पास करना होगा meeting में, उसको पास करवाने के बाद, आपको 12 महीने के भीतर ही आपको जो अपना buyback कर लेना है, अ all the buyback shares should be fully paid up, जो भी buyback share होगा, वो fully paid up होना चाहिए, 10 रुपे ताजर value है एक share की, तो 10 रुपे मुझे पूरा चाहिए, ऐसा नहीं कि 5 रुपे आभी मिला, 5 रुपे आप में मिला, तो यह company जो है आपस में, आपस में बोरो, company जो है खरीद सकती है अपने ही shares को, लेकिन fully paid up उनको करना होगा, right, सात्वा number point है, a declaration of the company should be filed with the registrar of the companies and securities action board of India in the form of an affidavit, तो एक तरीके से आपको जो है affidavit submit करना होता है, CB को और registrar of companies के पास में कि हम अपने shares को वापस से खरीदना चाहते हैं और खरीद रहें, इसके लिए आपको एक declaration sign करके देना पड़ेगा, किसको क affidavit में declaration जो है, वो देना है, ऐसा नहीं कि plain paper में declaration दे दिया और हो गया, आपको एक proper affidavit करवाना होगा, उसमें declaration देना होगा, कि हम अपने shares को buyback कर रहे हैं, किसको, CB को और registrar of companies को, right, नौमा number point है, आटमा number point है, the security should be listed at the stock exchange of India, तो कोई भी इंडिया का stock exchange, जो भी 4-5 है, वहाँ पे वो company listed होनी चाहिए, तो ही आप उसको एक तरीके से, you know, वहाँ पे आप buyback कर सकते हो, तो जिस company का भी आप share खरीद रहे हो, आप obviously अपनी company का खरीद रहे हो, तो आपकी company share market में listed होनी चाहिए, ठीक है, so within 7 days of the last date of completion of buyback, the company shall extinguish or physically destroy such shares, जैसे ही आप खरीद लोगे, उसके 7 दिन के भीतर, आपको 7 दिन के भीतर company को extinguish या फिर physically destroy करना पड़ेगा उन paper shares को जो कि उनके पास है उस valuation के, है ना, क्यूंकि आपने तो share खरीद दिया, मतलब वो market में आप issue नहीं है, जब market में issue नहीं है, तो किसी उतरा का paper आपके पास है, जो कि उस share के बारे में ब certificates को, ठीक है, the company shall not make further issue of shares within a period of 24 months, तो आपने जिन shares को buyback किया है, उसको आप अगले 24 महिने तक के लिए वापस से market में issue नहीं कर सकते हैं, accept the issue of bonus share after completing the buyback share, लेकिन आप सिरे bonus share को एक तरीकी से market में दे सकते हैं लोगों को, लेकिन आप fresh issue 24 महिने तक आप नहीं कर पाएंगे, आ आपको अगर करना है, तो आप bonus share issue कर सकते हैं, ठीक है, the buyback cannot be done through a subsidiary और investment company, तो buyback जो है, वो किसी subsidiary या तो investment company से नहीं हो सकता, वो आपकी company ही आपकी shares को buy करेगी, कोई और company, कोई subsidiary, को investment company इस चीज़ को buy नहीं कर सकती है, ठीक है, तो यह 11 points है, 11 conditions है, जिनको fulfill करना important है जब भी आप buyback shares की बात करते हैं, आप examination में अगर आप से पूछा जाए, तो आप इसको please लिखें, आपको अच्छे marks मिलेंगे, मिलते हैं लिए वीडियो में आपना ख्याल रखें, bye bye, thank you.